Hello everyone, Welcome back on another mathematics puzzle video. चलिए सबसे प्ले हैं इस question को देख लेते हैं, इस question में आपको क्या दियागा है? 1 प्लस 2 जिसका sum आपकर equal दियागा है? 3 के equal दियागा है. Next, 6 प्लस 6 जिसका sum आपकर equal दियागा है? 36 के equal दियागा है. Next, 8 प्लस 8 जिसका sum आपकर equal होगा, 16 के equal होगा. और आपको यहीं पर बताना है कि कोशन मार्क्स किया यहां पर आपका स्कॉर्ण सा नंबर आएगा नैंक्स्ट नाइन प्लस टू जिसका समय आपके स्ट इकॉल दिया गया है चलिए इस पर्टिकुलर को सॉल्ब करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं अगर आप 10 सेकंड्स के अंदर अपनान सा निकाल देते हूं तो आप अपना अंसर हमें कॉन बॉक्स आ मैंशन कर सकते हैं चलिए आपका समय में स्टहा कंग को recall करते हैं इस इस इसित आइभ इसप outlets तू जिसका सम्वापकर स्वापकर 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 स्वा और आपको यहां पर equal दिया गया है 77 के equal दिया गया है अगर आप इस question को ध्यान से देखो तो इस particular question में simply आप क्या formula बनेगा सबसे पहले step में आपको क्या करना है आपको sum लेन है सबसे पहले step में आपको क्या करना है आपको sum लेन है एक्स प्रस वाय का sum यहां पर आपको sum लेन है आपको sum लेन है 1 प्लस 2 का sum लेन है जिसका sum आपको equal होगा 3 के equal होगा और 3 multiply करना आपको first odd number जो क्या आपका 1 यानि कि आपको multiply करना है 3 multiply 1 जिसका sum आपका equal होगा 3 के equal होगा और 3 आपको में screen पे भी देख रहा है इसी ता next में भी आपका same formula यूच होगा यानि कि सबसे पहले step में आपको क्या करना है आपको sum लेन है x plus y का sum लेना है यहाँ पर जो x की value रहेगी वह रही कि आपका 6 और y की value रहेगी वह भी आपका 6 यानि कि आपको sum लेना है 6 plus 6 का sum लेना है जिसका sum आपका equal होगा 12 के equal होगा और 12 multiply करना आपको second और number जो कि आपका 3 यानि कि आपको multiply करना है 12 multiply 3 करना है जिसका sum आपका equal होगा 36 के equal होगा और 36 आपको पने screen पे भी देख रहा है इसी ता next में भी आपका same formula यूच होगा यानि कि सबसे पहले step में आपको क्या करना है आपको लेना है 7 एक्स अध तनहाः diffus Ted या पयोग को असं एक्स प्रस प्रस टाबृज़गा हो रहि Alter 뇌 आपका 9 जो वाई की वाइक विल्वाइर्व रही रही टू यानि कि आपको समे इना है नाइन प्लस टू का सम लीना है जिसका sum आपका एकुल होगा 11 के एकुल होगा और 11 multiply करना है आपको 4th odd number जो कि आपका असरेगा 7 यानि कि आपको multiply करना है 11 multiply 7 करना है जिसका sum आपका equal होगा 77 के equal होगा और 77 आपको अपने स्क्रीन पे भी देख रहा है इसी तरह से same formula यूज़ करके आप यहाँ पे motion marks की value को find कर सकते हैं सबसे पहले step में आपको क्या करना है आपको sum लेना है x plus y का sum लेना है यहाँ जो x की value रहेगी 8 और y की value रहेगी वह भी रहेगी आपका 8 यानि कि आपको sum लेना है 8 plus 8 जिसका sum आपका equal होगा 16 के equal होगा और 16 multiply करना आपको और नमबर जो कि आपका सब्सक्राइगा थर्ड और नमबर 5 रहेगा यानि कि आपको multiply करना है 16 multiply 5 करना है जिसका sum आपका equal होगा 80 के equal होगा यानि कि जहां पे आपको question marks दिक रहे हैं वहाँ पे आपका कि आएगा 80 आएगा अगर आपने पहले question को solve कर दिया हैं तो आप अपना असर हमें कौन बोक्स मेंशन कर सकते हैं I hope this video finder informative thank you for watching it